सब्सक्राइब कीजिए टेग बाइट चैनल को और क्लिक कीजिए बेल आइकन पर लेटस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों क्या यह possible है कि हम अपने pen drive या hard disk को password प्रॉटेक्टिग कर सकते हैं तो दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आपका टैग बाइट में तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तों हमारे विंडूस के अंदर ही एक ऐसा फीचर होता है जिसकी मदद से हम अपने पैंडराइब को पास्कोट प्रोटेक्टिड कर सकते हैं तो वो फीचर है आपका बिट लॉकर बिट लॉकर आपका एक इनविल्ट फीचर होता है वीडियो का जिसकी हेल्प से आप अपने पैंडराइब को या अपने हार्डिस को पास्फ़र्ट प्रोटेक्टिड कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि हम कैसे bitlocker के थुरू हम अपने pen drive को password protected बनाएं तो सबसे पहले आपको अपने pen drive को अपने laptop या PC के साथ connect करना है उसके बाद आपको my computer पर जाना है my computer पर जाने के बाद आपको अपना pen drive शो करेगा यहाँ पर आपको pen drive के ओपर right click करके turn on bitlocker पर click करना है इसके बाद आपको use a password to unlock the drive पर click करना है और आपको अपना password एंटर करना है password एंटर करने के बाद आपको next पर click करना है और इसके बाद आपको अपने इस file को save करना है तो अपने इस file को save करना है यानि आप अगर इस file को save करते हैं तो होगा ये कि अगर आप future में अपना password भूल जाते हैं तो आप इस file की मदद से आप इस password को recover कर सकते हैं तो save file पर click करने के बाद आप next पर click करें इसके बाद आपको encrypt and use disk space only पर click करना है उसके बाद next पर click करना है इसके बाद आपको compatible mode पर click करके next पर click करना है और उसके बाद आपको start encryption पर click करना है start encryption पर click करने के बाद आपका जो processing है वो encryption की वो start होगी इसमें कुछ time लग सकता है max to max 5 to 10 minutes आपकी processing complete होने के बाद आपको close पर click करना है तो ये था दोस्तों हमारा BitLocker का फीचर जिसकी मदद से आप अपने PenDrive और डिस किसी को भी Password Protected कर सकते हैं